So viral hit episode 19 में आप सबका स्वागत है। ओके, आप लोग बोलते हो viral hit लाओ, viral hit लाओ। सो अगर आपको जल्दी चाहिए, एक दिन के अंदर आप लोग 1K like complete करते हो तो I promise कि मैं नेक्स्ट एपिसोड कल ही लाऊंगा। अगर करते हो सो जल्दी जल्दी लाइक करो और कमेंट करा करो। पिछले एपिसोड में हमने देखा था मानगी आता है वन पंच टीवी के कैमरामैन से लड़ने के लिए। सो अब आगे एपिसोड के शुरू में हमें बताया जाता है मानगी के स्कूल के चेयर और टेबल के बारे में, जो कि साइज़ में तो नॉर्मल थे पर मानगी के लिए बहुत ज़्यादा छोटे थे और ये देख के बाकी सारे लोग उसे चिढ़ाते थे। मानगी एक राइजिंग स्टार है, फिर भी उसे बुली होना पड़ता था। और हम ऐसा ही देखते हैं, एक दिन वो किताब पढ़ रहा था, तभी कुछ बंदे आके उसे कहने लगते हैं, मुझे लगा कि मैंने तुम्हें वार्न कर दिया था कि ऐसे लड़कियों को छेड़ा मत करो, स्टॉक किया मत करो। वो कहता है मुझे लगता है कि यहाँ पे कुछ गलतफहमी हुआ है, मैंने किसी से ऐसे वैसे नहीं पूछा है। एक बार वो लोग मना करते हैं, मैं उनके पीछे नहीं जाता। वो बंदा तभी कहता है क्या कहा तूने टकला। ये सुनते ही हम देखते हैं मानगी उसका गला पकड़ के उसे उठाता है और उसे धमकाने लगता है। वो अभी इस एज में भी 6 फीट 9 इंच का है और 333 पाउंड का उसका वेट है। एक बार अगर उसने किसी को पकड़ लिया तो उसका बचना नामुमकिन है। उसने कभी भी किसी को सीरियस नहीं लिया, किसी भी चीज़ को सीरियस नहीं लिया था, पर यह पहली बार है जब उसने किसी चीज़ को सीरियस ले लिया है। तभी देखते हैं प्रेजेंट में उसे हम उस कैमरामैन के सामने, वो कहता है वन पंच टीवी सुनो, तुम्हारी वजह से एक मासूम लड़की बहुत ज़्यादा रो रही है, उसे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो रहे हैं और इसीलिए मैं चाहता हूँ कि तुम लोग जाओ अपने कंप्यूटर्स को तोड़ो और उसके बाद मुझे एक प्रूफ भेजो। ये इतना ज़्यादा मुश्किल तो नहीं होगा, है ना? वो बंदा कहता है हम लोग ये अपने तरीके से संभालेंगे, तू जा यहाँ से। ये सुनते ही हम देखते हैं मानगी अब लड़ने के लिए तैयार होता है और उसको मारने के लिए आगे बढ़ता है। और हमें यहाँ पे बताया जाता है मानगी के पास अच्छी फिजिक तो है, लड़ भी सकता है, पर यह पहली बार है जब वो किसी से एक सीरियस फाइट के लिए जा रहा है। तभी उस बंदे को सामने देखते हैं और तभी देखते हैं उसी बंदे का एक खतरनाक पंच आके मानगी के फेस पर, उसकी नाक पर लगता है, जिससे वहीं पे उसका बहुत ज़्यादा खून निकल आता है। और ये भी उसके लिए पहली बार था जब वो किसी बॉक्सर से फाइट करने जा रहा है और ये पहली बार था जब वो किसी ऐसे ओपोनेंट से लड़ रहा है जो कि बहुत बहुत ज़्यादा फास्ट है, जिसकी वजह से वो उसे ग्रैब भी नहीं कर सकता। तभी देखते हैं वो बंदा उसे मारने के बाद कहता है बस यहाँ से भाग जा, मैं तुझसे लड़ना नहीं चाहता। ये बंदा जो फाइटिंग टेक्निक यूज़ करता है वो है बॉक्सिंग, जिसमें बस बेसिक टेक्निक पंचेस का यूज़ करना होता है, पर वो भी बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। पर तभी हम देखते हैं मानगी को, वो फिर भी कहता है बॉक्सिंग, हाँ, how annoying, अभी भी समय है, माफ़ी मांग ले उससे। और फिर से वो उसे मारने के लिए आगे बढ़ता है, पर फिर से देखते हैं वो बंदा उस पर एक जैब मारता है, मतलब डायरेक्ट उसके थोबड़े पे खतरनाक पंच मारता है, जिससे हम देखते हैं मानगी की नाक पूरी तरह से टूट जाता है, वहाँ से बहुत ज़्यादा खून निकलने लगता है। वो बार बार सोचता है मुझे बस उसको एक बार पकड़ना है, एक बार। वो फिर से आगे जाने की कोशिश करता है, पर मानगी के पास अब कोई क्लू नहीं था, क्योंकि ये ओपोनेंट उसके लिए बहुत बहुत ज़्यादा फास्ट है। वो बंदा उसे बार बार अब पंच मारे जा रहा है और बार बार उसकी नाक पे ही पंच मारे जा रहा है। मानगी की खून अब चारों तरफ गिरता जा रहा है। मानगी एक प्रोफेशनल सिसरियम फाइटर हो सकता है, पर जब पंचेस की बात आता है तो उसमें वो बिल्कुल नल्ला है, उसे कुछ भी नहीं आता। उसके पंच एक प्रोफेशनल बॉक्सर के लिए किंडरगार्टन की बच्चों की पंच की तरह होता है। वो उसके ऊपर पंच मारने जाता, पर तभी देखते हैं वो बंदा उसके ऊपर एक के बाद एक पंचेस की बरसात कर देता है, जिससे अब मानगी की हालत बहुत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है। हमें यहाँ पे ये भी बताया जाता है, हाँ वेट डिफरेंस क्रिएट करता है, पर यह सिर्फ तभी अप्लाई होता है जब तुम अपने ओपोनेंट को ग्रैब कर सकते हो। पर इस तरफ मानगी तो अपने ओपोनेंट को ग्रैब ही नहीं कर सकता। 6 फीट 9 इंचेस का होने के बावजूद अब ये पहली बार था ज़िंदगी में, पहली बार जब सिसरियम रेसलर ने मानगी वाउन वो पहली बार खुद को हारता हुआ देख रहा था, खुद को ज़मीन पे गिरा हुआ देखता है। उसे मारने के बाद वो बंदा कहता है सॉरी, और सोचता है ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेंज है, वो एक सिसरियम रेसलर है, पर मुझे लगा था कि वो एक बार तो मुझे पकड़ ही लेगा, मुझे ग्रैब कर ही लेगा। और जाते हुए कहता है I am sorry, सच ना होने के बावजूद हमने उसे कॉल्ड आउट किया। पर जाते जाते सोचता है क्यों उसने इतना इतना आसानी से गिव अप कर दिया। मानकी को हम वहीं पे गिरा हुआ देखते हैं। वो सोचता है I hope उसे कोई हंसने का रीज़न मिल जाए। सीन शिफ्ट होता है, दूसरी तरफ हम देखते हैं योलका को। वो रूमी को राइस खिलाने की कोशिश करती है, बहुत कन्विंस करने की कोशिश करती है, पर रूमी अभी भी सोई हुई है, वो चुपचाप अपने बिस्तर पे है। बहुत मनाने के बाद कुछ देर बाद हम देखते हैं वो बाहर है। वो खुद से कहने लगती है मैं कहीं जा भी नहीं सकती, पता नहीं ये लड़की कब क्या कर लेगी खुद को। उस लड़की का नाम क्या था? गियोलहान, राइट। सीन शिफ्ट होता है, तभी हम गियोल को देखते हैं, वो फिर से लाइव में आ चुकी है और कहने लगती है हाय एवरीवन, मैं वन पंच टीवी से हूँ, मेरे पास वैसे कुछ बोलने के लिए है नहीं, बस ऐसे ही लाइव कर दी क्योंकि मैं ज़्यादा डिप्रेस्ड हूँ। रूमी अब वीडियोस डालना भी बंद कर दिया है, सो मुझे इस बारे में थोड़ा सा बुरा लग रहा है। वो अपने आप को बहुत ज़्यादा विक्टिम दिखा रही थी कि वो उसे कितना बुरा लग रहा है। वो ये भी कहती है अब से उसे लगता है कि वो कॉल आउट करना बंद कर देगी, पर कमेंट्स आने लगते हैं कि नहीं, तुम तो जो कर रही हो वो बिल्कुल सही है, दूसरा अगर कोई बुरा करता है उसमें तुम्हें बुरा लगने की क्या बात है। ये सब कुछ सुनने के बाद वो थोड़ा खुश होती है और सबको कहती है ठीक है गाइज, अब मैं घर जा रही हूँ। लाइव स्ट्रीम बंद करने के बाद वो झूला झूल रही थी, तभी कुछ सुनती है, कोई कहता है तुम बहुत ज़्यादा टेरिफाइंग हो, तुम किसी के बारे में झूठ बोलते हो जिसको कि तुम पसंद नहीं करती और उसके बाद खुद सिंपैथी क्रिएट करती हो ताकि सब तुम्हें सिंपथाइज करे। और वहीं पे हम हॉबिन को देखते हैं जो कि उससे मिलने आया था। वो कहती है मुझे नहीं पता तुम किस, उसकी बात को काटते हुए हॉबिन कहता है मुझे एक बंदे के बारे में बताने दो जो कि पैशनेटली लव करता है उस लड़की से जिसको तुमने कॉल आउट किया था, जो कि तुम्हारी वजह से रो रही है, मानगी वोंग, उसने मुझे ये दिया। तभी हम कैमरा देखते हैं, उसमें हम उसी बंदे को देखते हैं जो कि जाते जाते कह रहा था I am sorry, हमारी वजह से उसको प्रॉब्लम्स हो रहा था। हाँ ये सच नहीं है जो भी हमने कहा था। ये दिखा के कहता है तुम्हारा कैमरामैन कंफर्म हो चुका है और तुमने रूमी के बारे में झूठ बोला था, ये भी कंफर्म हो चुका है। अब सब कुछ ख़त्म हो चुका है, सब कुछ जो भी तुमने शुरू किया था वो ख़त्म करने का वक्त आ चुका है। पास्ट के सीन दिखाया जाता है जहाँ पे हॉबिन बहुत ज़्यादा कोशिश करने के बाद भी उसे कुछ भी नहीं मिल रहा था। यहाँ तक कि वो वन पंच टीवी के सारे वीडियोस को ढूंढ लिया था पर उसमें भी उसे ऐसा कुछ नहीं मिल रहा था जो कि देख के लगे कि हाँ ये फॉल्स है। पर तभी वहाँ पे उससे मिलने के लिए मान गया आता है। पहले तो हॉबिन उसे देख के समझ नहीं पाता कि आखिर प्रॉब्लम क्या है, वो यहाँ पे उससे इस वक्त मिलने के लिए क्यों आया है और उसकी नाक की हालत ऐसी क्यों है। और ये सब कुछ उसे बिल्कुल वैसे ही लग रहा था जैसा कि वो ताइहुन से एक बार मिलने के लिए गया था। और तभी देखते हैं कुछ देर बाद मानगी उससे पूछता है भाई क्या तूने ढूंढ लिया है, कुछ सबूत बबूत मिला तेरे को? हॉबिन कहता है नहीं, बहुत कोशिश कर रहा हूँ पर कुछ भी नहीं मिल रहा है। ये सुन के मानगी कहता है ओह तो फिर तो ठीक ही है, ये ले मैं तेरे लिए कुछ लाया हूँ। और तभी देखते हैं वो बंदा अपने पैंट पे हाथ देने लगता है और बाहर निकलने लगता है कुछ। ये देख के हॉबिन कहता है what the hell, तुम मुझे क्या दिखाने की कोशिश कर रहे हो। तभी उसके हाथ में एक्शन कैमरा देखते हैं जो कि बहुत ज़्यादा बदबू मार रहा था, पर यही है एक प्रूफ जिसमें कि सब कुछ कैद हुआ है। हॉबिन कहता है तो तुमने इसीलिए लड़ाई नहीं की और इसीलिए इतनी जल्दी गिव अप कर दी। यहाँ तक कि वो उससे पूछता भी है अगर तुम्हारे पास यह है तुम उससे जाके कॉल आउट क्यों नहीं करते। वो कहता है क्योंकि मैं उससे प्यार करता हूँ और मैं नहीं चाहता कि उसे ये पता चले कि मेरे जैसा कोई उसे प्यार करता है। सो इसीलिए ये सब कुछ तुम्हें ही करना होगा, यही एक सही रास्ता है मेरे लिए और तुम्हारे लिए। तभी सीन शिफ्ट होता है, फिर से हम गियोल और हॉबिन को आमने सामने देखते हैं। हॉबिन अब उस पर जोर जोर से चिल्ला चिल्ला के कहने लगता है गियोल हन फ्रॉम वन पंच टीवी, तुम एक टेरिबल पर्सन हो जो कि फेक कॉल आउट बनाता, फेक कॉल आउट की वीडियोस बनाता है और उससे पैसे कमाता है। अभी के अभी स्ट्रीम करना चालू करो और सबको बताओ कि तुम झूठ बोल रहे थे। वो उसे धमकी देने लगता है, पर तभी देखते हैं कुछ देर बाद वो लड़की यानी गियोला के उसे बहुत ज़ोरदार एक पंच मारता है जिससे हॉबिन का भी बहुत ज़्यादा खून निकल आता है और एक के बाद एक उसके ऊपर पंच की बरसात कर देती है।
हॉबिन सोचता है क्या क्या वो बॉक्सर है? तभी देखते हैं उसके हाथ से वो एक्शन कैमरा गिर जाता है और गिरते ही हम देखते हैं वो जाके उस कैमरे को तोड़ देती है। हॉबिन कहता है इसका कोई फ़ायदा नहीं है, मेरे पास और एक कॉपी है। पर वो तभी कहती है हाँ हो सकता है तुमने मुझे रेड हैंडेड पकड़ लिया है, पर क्या तुम मुझे एक फ़ाइट में हरा सकते हो? उसकी बॉक्सिंग स्टाइल देख के हॉबिन भी अब बहुत ज़्यादा चौंक चुका है। कुछ देर बाद देखते हैं वो अभी भी नहीं रुक रही है, एक के बाद एक मारे जा रही है। हॉबिन की हालत अब बहुत ख़राब है। कुछ देर बाद वो थोड़ा सा दूर जाता है और सोचता है क्या क्या हुआ अभी, क्या उसने मुझे अभी अभी मारा? तभी देखते हैं वो उसके पास आती है और कहती है क्या तुम ठीक हो? क्या ये सिर्फ एक ही रीज़न है जिसकी वजह से तुम यहाँ पे मुझसे मिलने आए हो? बस तुमने तो सिर्फ एक ही काम किया है, मेरे कैमरामैन को पकड़ा है। क्या तुम्हारे पास सिर्फ यही एविडेंस है? पर हॉबिन को अभी भी विश्वास नहीं हो रहा था वो उससे कैसे लड़ सकती है। पर तभी वो फिर से कहती है ओके मुझे पहले देख लेने दो, सब कुछ तो तुम लोगों ने ही पहले किया है, तुम लोगों ने मेरे कैमरामैन को बिना बताए उसको शूट कर लिया है, यहाँ तक कि तुम मुझे कह रहे हो यहाँ पे आके मुझे थ्रेटन कर रहे हो, मुझे कह रहे हो स्ट्रीम करने के लिए। तुम्हें लगता है हॉबिन तुम मुझे कॉल आउट कर सकते हो, और वो भी इतने छोटे से प्रूफ के साथ? हॉबिन उसकी नाक से खून बह रहा है, वो बस इतना कहता है माफ़ी मांग लो उससे, रूमी से माफ़ी मांग लो, मेरे पास एक कॉपी है। पर वो तभी कहती है क्या अभी भी तुम नहीं समझे है ना? ओके अभी स्ट्रीम करना स्टार्ट करती हूँ और सबको बताती हूँ कि तुमने मुझे यहाँ पे आके थ्रेटन किया, और वो भी ऐसे दिखते हुए करूँगी। और तभी वो अपना ड्रेस उतारती है और फेस को बहुत ज़्यादा सैड बनाती है। हॉबिन अब समझ चुका है कि अगर उसने ऐसा कर दिया तो सब कोई उसके ऊपर भड़क जाएंगे, क्योंकि वन पंच टीवी के पास अब तक कोई भी ख़राब रिकॉर्ड नहीं है, बिल्कुल क्लीन है। पर हॉबिन का बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी में रहता है। अब हॉबिन नहीं बल्कि वो उसे थ्रेट करने लगती है, वो उसे धमकाने लगती है और तभी उसका हाथ पकड़ के कहती है तुम्हें क्या लगता है अगर तुम ऐसे करोगे तो सब कोई सब कुछ मान लेंगे? अब तो तुम्हारे पास बस एक ही रास्ता है, मेरे साथ लड़ना। पर तुम्हें क्या लगता है सब कोई ये मान लेंगे कि तुम एक लड़की से लड़ रहे हो? और क्या तुम्हें लगता है कि तुम जीत सकते हो? वो उसके कान में आके कहती है। हॉबिन समझ चुका है कि उसके पास 1.5 मिलियन सब्सक्राइबर्स है, इस तरफ उसके पास सिर्फ 2 लाख सब्सक्राइबर्स। तो अगर उसने ऐसा वैसा कुछ किया तो उसकी हालत पूरी तरह से ख़राब हो जाएगा, जैसे कि वायरल हुक के साथ हुआ था। वो फिर से उसके पास आती है और कहती है क्या तुम जानना चाहते हो कुछ रूमी के बारे में? मैंने बहुत ढूंढा था, बहुत, पर मुझे ऐसा कुछ भी नहीं मिला, कुछ भी नहीं कि मैं उसको बुरा बोल सकूँ। उसका पास्ट रिकॉर्ड बहुत ज़्यादा क्लीन है। तो अभी जाओ, मुझे नहीं बल्कि उसे संभालो। ये सुन के हॉबिन को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, वो उसे मारने के लिए आगे बढ़ता है, पर तभी देखते हैं वो फिर से उसके मुंह पे एक पंच मारती है और कहती है चलो अब फिर मिलते हैं।
सीन शिफ्ट होता है, कुछ देर बाद हम देखते हैं सियोनजुन की होटल के बाहर। सियोनजुन अपनी गाड़ी से नीचे उतरता है और सामने देखते ही चौंकता है, क्योंकि सामने हम देखते हैं बारिश में हॉबिन भीग रहा है, वहीं पे वो बैठा हुआ है। और तभी वो उसको छाता देते हुए कहता है, कब से तुम यहाँ पे हो, तुमने मुझे बुला लिया होता। वो सियोनजुन को देख के सारे सच सब कुछ बता देता है वन पंच टीवी के बारे में, उन्होंने क्या किया सब कुछ। यह सुनने के बाद हम देखते हैं सियोनजुन उसे पहले तो शांत होने के लिए कहता है और उसके बाद कहता है, देखो हॉबिन, I am so sorry, so sorry कि तुम्हारे साथ ये सब हो रहा है, और शायद मुझे पता था ये सब कुछ होगा, पर ध्यान से सुनो, ग्योलहान फ्रॉम वन पंच टीवी, उसने ऑलरेडी मेरी कंपनी साइन कर ली है और वो बहुत पहले से हमारे साथ है, वो हमारे साथ है और उसने तुम्हें कुछ किया है, तो तुम्हें अपने दिमाग में ये अच्छे से घुसा लेना है हॉबिन, मैं तुम्हें कोई भी मदद नहीं कर पाऊँगा, और अगर तुमने उसे कॉल आउट किया मैं तुम्हें 100 मिलियन वॉन नहीं दे पाऊँगा। ये सुन के हॉबिन बहुत ज़्यादा हैरान होता है, चौंकता है। तभी वो कहता है, पैसा बहुत ज़्यादा फ़नी चीज़ है, है ना हॉबिन? जब मैंने कहा 100 मिलियन वॉन, तुम्हारा चेहरा बिल्कुल बदल गया। मैं एक बिजनेसमैन हूँ हॉबिन, मैं बिजनेस करता हूँ और प्रॉफिट देखता हूँ। मैं कभी भी एक ऐसे चैनल का साथ नहीं दूंगा जिसके पास 2 लाख सब्सक्राइबर्स है, दूसरी तरफ मेरे टीममेट जिसके पास 1.5 मिलियन सब्सक्राइबर है। और इसीलिए मैं भी तुम्हें सजेस्ट करूंगा कि तुम भी ध्यान से अपना साइट चूज़ करो हॉबिन। हॉबिन बस सोच रहा है 100 मिलियन वन, 100 मिलियन वन, मैं क्या करूँ? I am sorry, I am sorry Rumi. Rumi को रोते हुए देखते हैं। हॉबिन भी बारिश में भीग रहा है, बहुत ज़्यादा सैड है। सीन शिफ्ट होता है, कुछ देर बाद हम देखते हैं वही बंदा यानी कैमरामैन उसको सिगरेट पीते हुए। तभी वहाँ से उससे मिलने के लिए हॉबिन और स्नैपर आता है। उसे कहता है, नाइस टू मीट you, हम अपने आप को इंट्रोड्यूस करने आए हैं क्योंकि हमने भी एक्जे कंपनी को साइन कर लिया है। ये सुन के वो बंदा भी खुश होता है और कहता है, ओह I think सियोनजुन ने मुझे तुम्हारे बारे में बताया था। I am sorry कि मैंने उस दिन तुम्हारे साथ जो किया, और I am sorry Rumi के साथ जो हुआ। तुम्हें शायद ग्यूल से भी बात करना चाहिए। पर हॉबिन फिर भी अभी भी सोच रहा है, I am sorry Rumi. तभी वो बंदा सामने देखता है और चौंकता है। हम तभी हॉबिन को देखते हैं जो कि चीख के कहता है, ये सब कुछ जो भी मैंने अब तक कहा ये बहुत बड़ा एक झूठ था सोल। उसका जो बनियान है उसमें हम देखते हैं लिखा हुआ है I am sorry Rumi, और मन में सोचता है I am sorry for that Rumi कि मैं पैसे के लिए खुद को बेचने वाला था, पैसे के लिए भटकने वाला था। और तभी लाइव शुरू करता है और लाइव में कहता है viral hit आ चुका है, आज हम कॉल आउट कर रहे हैं वन पंच टीवी को। वो बंदा बहुत ज़्यादा चौंक चुका है। अभी इन वन पंच टीवी के बारे में सब कुछ कहता है, जैसे कि वो लोग कैसे सोसाइटी को गलत चीज़ें दिखाते हैं, कैसे फेक करते हैं सब कुछ। सभी कमेंट करने लगते हैं, क्या बात कर रहे हो हॉबिन तुम, तुम्हें पता है ना वन पंच टीवी क्या है और तुमसे कितना ज़्यादा बड़ा एक चैनल है। वो बंदा भी कहता है क्या कर रहे हो हॉबिन, क्या तुम जो होने वाला है वो संभाल पाओगे। हॉबिन के सब्सक्राइबर्स भी उसे वार्न करने लगते हैं क्योंकि उसके पास 1.5 मिलियन सब्सक्राइबर्स है, पर इधर हॉबिन के पास सिर्फ 2 लाख सब्सक्राइबर्स है। अगर वो लोग उसके ऊपर आके टूट पड़े तो वो लोग संभाल भी नहीं पाएंगे। पर हॉबिन अभी भी चिल्लाया जा रहा है और कुछ देर बाद कहता है कैसे मैं गलत चीज़ें बोल सकता हूँ जबकि मेरे पास प्रूफ है। ये सुन के सब चौंकते हैं। उसी ब्लॉग के बारे में बताया जाता है जिस ब्लॉग से हॉबिन का चैनल डिमोनेटाइज हुआ था। यहाँ पे वो लोग सब कुछ बता देते हैं कि ये ब्लॉग एक्चुअली में वायरल हुक का नहीं बल्कि किसी और का था और ये सिर्फ एक ऐसे चैनल को टारगेट नहीं किया गया, इससे वैसे ही बार बार गलत पोस्ट करा जाता है, उसमें ऐसे ही सब कुछ करा जाता है और उसके बाद सबको ठगा जाता है। जिनके भी चैनल डिमोनेटाइज या फिर डिलीट हुए हैं उनको इन्होंने ही ऐसे ही बार बार इसी ब्लॉग के द्वारा बैन करवाया है। यहाँ तक कि वो सारे पोस्ट भी दिखाता है। वो ये भी कहता है कि ये वही ब्लॉग है जिसको कि हमेशा प्रूफ की तरह यूज़ किया जाता है, प्रूफ कि जो भी वो यूट्यूबर, जो भी कोई पॉपुलर यूट्यूबर कंटेंट बनाता है वो पहले से ही किसी ने करके रखा है। यहाँ तक कि हमने उसका फ़ोन नंबर भी ढूंढ निकाला है, पर अभी भी उसके कमेंटेटर्स को विश्वास नहीं हो रहा था। वो ऐसा कैसे कह सकता है, वो इतना सब कुछ कैसे कैसे कर सकता है। तभी हॉबिन कहता है जो नंबर हमें मिला है अगर मैं उस नंबर को कॉल करता हूँ तो वो सीधा जाता है। और तभी हम उस बंदे की फ़ोन को बजते हुए देखते हैं। अब ये देख के सारे सब्सक्राइबर्स कंफर्म हो चुके हैं वन पंच टीवी क्या है, उनको अब समझ में आ चुका है। हॉबिन अब उस बंदे को thanks कहता है जिसके वजह से उसे ये सारे प्रूफ्स मिले हैं। सारे कमेंट करने लगते हैं गियोलान को यहाँ पे आने के लिए कहो, उसको आने के लिए कहो। तभी हम देखते हैं गियोल ये वीडियो देख रही थी और चिल्ला चिल्ला के कहती है ये स्टूपिड मदरफकर। हॉबिन अब सब कुछ कहने लगता है जैसे कि उन्होंने जो भी रूमी के बारे में कहा था वो सब कुछ फेक था, सब कुछ। अब उस बंदे को देखते हैं जो कि गुस्से में उसकी तरफ आ रहा था। हॉबिन उसके ऊपर अभी भी चिल्लाने लगता है और कहता है ये रहा बहुत सारे लिस्ट जब इन्होंने ऑफेंस कमिट किया था। उन्होंने बहुत सारे यूट्यूबर्स की ज़िंदगी ख़राब की है। उन्होंने एक ऐसे बंदे की नाक तोड़ी है जो कि पैशनेटली प्यार करता है। पर उसके कमेंट में अब सभी कह रहे हैं गो वीट गो। हॉबिन कंटिन्यू करता है और कहता है उन्होंने अपने व्यूअर्स को भटकाने की कोशिश की है, यहाँ तक कि उन्होंने एक ऐसा ऑफेंस किया है, उन्होंने मेरी दोस्त को जिसका कोई बुरा पास्ट नहीं है, सब कुछ क्लीन है, कोई एक छोटा सा स्पॉट भी नहीं है, उसको बुरा, बहुत बुरा बना दिया है लोगों के सामने। तभी रूमी को देखते हैं जो कि ये देख रही थी और उसके साथ तयुन और सब कोई देख रहे थे।
कमेंट में आते हैं गो रूमी गो, गो रूमी गो। और तभी हॉबिन फिर से कहता है लिसन अप असोल, तुमने जो सबसे बड़ा गुनाह किया है वो है तुम्हारी वजह से मेरे 100 मिलियन वॉन खोना पड़ा, गिव अप करना पड़ा। वो रोने लगता है। अब सब कोई समझ चुका है और सब कमेंट में फिर से उसे गाली देने लगते हैं। हॉबिन कहता है वन पंच टीवी, चलो अब फाइट से ही सब कुछ सेटल करते हैं। वो बहुत ज़्यादा सीरियस है। पहली बार हम देख रहे हैं कि वो किसी से डर नहीं रहा है बल्कि लड़ने के लिए खुद बोल रहा है। तो हॉबिन अब चेंज हो रहा है। सभी कमेंट करने लगते हैं ग्यूल कहाँ है, उसको यहाँ पे लाओ। तभी हम देखते हैं ग्यूल तैयार हो रही है, दौड़ते दौड़ते आ रही थी और कहने लगती है मैं आ रहा हूँ, रुक जाओ मेरे लिए। पर तभी वहाँ पे कोई आता है और उसके पैरों के सामने पैर आगे करता है जिससे वो गिर जाती है। पीछे देखते हुए चिल्ला के कहने लगती है हे कौन है रे तू? वो कहती है तुम्हें पता है मुझे ज़्यादा एग्रेसिव होना पसंद नहीं है। वो अपनी उंगलियों में पट्टी बांधने लगती है और दूसरी तरफ हम ग्यूल को बहुत ही ज़्यादा गुस्से में आगे आते हुए देखते हैं। वो बंदी कंटिन्यू करते हुए कहती है पर मुझे तुम्हें ये बताना होगा कि तुम दूसरों के साथ ऐसा नहीं कर सकती। और तभी हम यहाँ पे और कोई नहीं बल्कि योलगा को देखते हैं। वो कहती है तुम्हें जानना है मैं कौन हूँ? मैं वो हूँ जिसने हॉबिन की मेथड्स जिससे वो लड़ता है उन सबको सीखने वाला सबसे पहली मैं ही हूँ। और तभी कहता है गियोलहन फ्रॉम वन पंच टीवी, चलो सब कुछ अब फाइट के साथ ख़त्म करते हैं। और मन में सोचती है बहुत समय हो चुकी है, बहुत समय जब लास्ट टाइम मैंने इन सारे टेक्निक्स को यूज़ की थी। मुझे याद भी नहीं है कब मैंने किसी से फ़ाइट की थी। सो अब क्या हम योलगा को फाइट करते हुए देखेंगे, वो भी गियोलहान से जो कि बॉक्सिंग करती है। और दूसरी तरफ और ज़्यादा खतरनाक हॉबिन के साथ फाइट होने वाला है उस बंदे की। सो क्या होगा आगे अगर आपको जानना है सो जल्दी से जल्दी 1K like complete कर दो। Thank you so much देखने के लिए, सब्सक्राइब कर दो।